आप लोग देखते होंगे कि आप लोगों से कोई भी कहीं भी सवाल पूछा जाता था कि दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन है, तो आप लोगों को जवाब हुआ करता था गोरखपुर जंक्शन, उत्तर प्रदेश का। लेकिन याद रखिए अब आप लोग, ये बदल चुका है, गोरखपुर जंक्शन दूसरे नंबर पर आता है। अब पहले पर कौन सा आता है? पहले पर आप देखें कि दक्षिण भारतीय Railway में दक्षिण पश्चिम रेलवे जोन का हुबली, कौन सा? हुबली रेलवे स्टेशन है कर्नाटक में। ये आप देखते हैं कि दुनिया का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन बन चुका है। और इस रेलवे स्टेशन का पूरा नाम क्या है? श्री सिद्धा रोड स्वामी जी हुबली स्टेशन। और प्रधानमंत्री जी ने 22 मार्च को इस स्टेशन को देश को समर्पित भी किया था। एक बार आप लोग कर्नाटक को देख लीजिए। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है और कर्नाटक की बात करें तो ये आपको कर्नाटक देखने को मिलेगा। बेंगलोर इसकी राजधानी है। इसकी सीमा गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से लगती है। यहाँ अगर आप लोग देखें कि 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। इसका क्षेत्रफल 1,91,791 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। वहीं उत्तर प्रदेश की भी चर्चा हुई है, गोरखपुर की। तो आप देखें उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और इसे राज्य कब बनाया गया था? इसे राज्य बनाया गया था 24 जनवरी 1950 में। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, 8 राज्यों से लगती है और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। टोटल 9 राज्यों से इसकी सीमा लगती है। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया गया है कि सबसे ज्यादा किस राज्य की सीमा राज्यों से लगती है, तो उत्तर प्रदेश से। यहाँ विधानसभा में आप देखते हैं 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। सबसे ज्यादा सीटें भी देखने को मिलती हैं यहाँ। और राजनीति की दृष्टि से इसलिए महत्वपूर्ण भी हो जाता है उत्तर प्रदेश। और ऐसा कहा जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। और प्रधानमंत्रियों की अगर आप लोग लिस्ट उठा के देखें ना, तो अधिकतर प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से निकल के आए हुए हैं। पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी साहब। आप सभी जानते हैं कि बनारस इनका संसदीय क्षेत्र है मोदी साहब का, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। हुबली रेलवे स्टेशन कर्नाटक के एक महत्वपूर्ण जंक्शन है और यह स्टेशन बेंगलोर दावनगेरे की तरफ, होसपेटे एक गदग की तरफ, वास्को दी गामा बेलगावी ए लोड़ा लोंडा की तरफ और, और Railway और Railway लाइनों को जोड़ने वाले जंक्शन पर स्थित है। और इस स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर आठ की लंबाई 1507 मीटर की है। कितनी? 1507 मीटर की है। और इसकी खासियत यह है कि इसका नाम Guinness book of world record में भी दर्ज हो गया है। दरअसल ये दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म बन चुका है और इस रेलवे प्लेटफॉर्म को बनाने में 20.1 करोड़ रुपए का खर्च हुआ है। और हुबली से पहले आप देखते थे कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर रेलवे स्टेशन को दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म माना जाता था। और इस लिहाज से उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जंक्शन पर बने प्लेटफॉर्म को अब दूसरा सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म माना जाएगा। इसकी गोरखपुर वाले की कितनी लंबाई थी? एक हजार तीन सौ छियासठ दशमलव तैंतीस मीटर में था। और तीसरे नंबर पर आप देखेंगे केरल में कोल्लम जंक्शन आता है, जिसका प्लेटफॉर्म की लंबाई एक हजार एक सौ ग्या-, एक सौ अस्सी दशमलव पांच मीटर बताई जाती है। पहले पर आप देखते हैं कि हुबली आएगा, दूसरे पर अब कौन सा गोरखपुर आएगा, तीसरे पर आपका केरल का आएगा कोल्लम जंक्शन। ठीक है। और दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म के उद्घाटन के मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने यहाँ के क्षेत्र में संपर्क बढ़ाने के लिए होसपेटे हुबली तेनाई घाट खंड के विद्युतीकरण और उन्नत होसपेटे स्टेशन को भी राष्ट्र को समर्पित किया है। तो ये भी आप देखेंगे। और 530 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से विकसित विद्युतीकरण परियोजना विद्युत कर्षण पर निर्बाध ट्रेन संचालन प्रदान करती है और स्टेशन को हम्पी स्मारकों के समान डिजाइन किया गया है। और हम्पी मध्यकालीन हिंदू राज्य विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी और इसकी स्थापना 1336 में हरिहर और बुक्का ने की थी। इनके बारे में इतिहास में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। और तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित यह नगर अब हम्पी नाम से जाना जाता है। अब केवल खंडहरों के रूप में यहाँ अवशेष देखने को मिलेंगे। ये जगह यूनेस्को के विश्व विरासत स्थलों में भी शामिल है। तो यूनेस्को के बारे में भी याद रखिए, इस तरह के संगठनों से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछ लेता है। क्या कर लेता है? कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है इस तरह के, चाहे यूएन हो आपका, या फिर आप देखेंगे कि आपका क्या हो, डब्ल्यू टी ओ हो, डब्ल्यू एच ओ हो। यूनेस्को की अगर हम लोग बात करें तो the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 में हुई थी लंदन यूनाइटेड किंगडम में। इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में आपको देखने को मिल जाएगा। तो इतनी जानकारी आप लोग याद रखिएगा, अगर क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो जरूर आप लोग आंसर दे पाएंगे। और वैसे भी जनरल नॉलेज का भी क्वेश्चंस बन चुका है।